हम इस वक्त मेरठ में हैं और हमारे साथ है टिंकू कुमार जाटव, जो एक BAHUJAN SAMAJ से कर्मठ युवा है और BHARTIYA MOOLNIVASI SANGHATAN के सिवाल खास विधानसभा अध्यक्ष है और जो बताएंगे हमें कि समाज में क्या चल रहा है इस समय और इनके संगठन से में क्या हो रहा है उससे रूबरू कराएंगे। टिंकू कुमार जाटव जी पहले भी कई सामाजिक कार्यक्रमों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते रहे हैं और चर्चाओं में भी रहे हैं और आज ही हमारे साथ मौजूद है। बहुजन हलचल चैनल में आपका स्वागत है सर, बताइए।
मेरा सभी सभी युवाओं को, साथियों को क्रांतिकारी JAY BHIM, नमो बुद्धाय।
जी
मैं टिंकू कुमार जाटव, विधानसभा अध्यक्ष सिवाल खास। मैं पिछले बहुत समय से जो देखते आ रहे हैं सरकार, जैसे कि पाँच साल पहले 2014 में जो मुद्दा था कि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट में सरकार आएगी तो हम मंदिर निर्माण को लेकर के एक बहुत तेज़ी से एक मुद्दा उठा था मंदिर निर्माण को लेकर के। जैसे ही सेंट्रल गवर्नमेंट में सरकार आई, लोगों को गुमराह किया, राजनीति की, धर्म की राजनीति की, यहाँ कुछ नहीं था, सिर्फ धर्म की राजनीति की। उसके बाद में जब 2014 में मोदी सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट में आई, उसके बाद में इन लोगों ने उत्तर प्रदेश की सरकार पे कब्जा जताने के लिए झूठी अफवाहें फैलाई कि हमारी सरकार अभी उत्तर प्रदेश में नहीं है, क्योंकि अयोध्या उत्तर प्रदेश में आता है। उसके बाद में इन्होंने योगी माननीय मुख्यमंत्री आदि योगी आदित्यनाथ जी यहाँ मुख्यमंत्री बने और यहाँ सिर्फ और सिर्फ जो है राजनीति, यहाँ धर्म की राजनीति होती रही है। पिछले बहुत टाइमों से, बहुत समय से चलता आया है। आप भी देख रहे हैं यहाँ पर एक शख्स हमारे बीच आया जो छप्पन इंची सीने की बात करता है। हमारे जवान अभी पुलवामा में शहीद हुए हैं, कश्मीर में कई शहीद हुए हैं, मथुरा में कई मामले ऐसे हुए हैं जहां हमारे आए दिन जवान जो हैं शहादत होती आ रही है। उन हम लोग कई लोगों के यहाँ परिवार में भी गए हैं, पहुँचे हैं, बात की हमने और बराबर हम लोग जुड़ते रहे हैं इन सामाजिक कार्यों से।
जी।
जहाँ तक कि समाज में शहादत की बात है तो अभी हमारे ही पड़ोस के एक गांव पड़ता है टीकरी, वहाँ अजय कुमार जो हैं शहीद हुए हैं। उनके परिवार से हम पुलवामा में हम अजय कुमार जाटव जी के यहाँ गए, हमने उनसे पूछा, उनकी माताजी से हमारी बातें हुई, उन्होंने बताया कि जो है पूरी घटना अपनी जो शहादत वो हमारे अजय भाई की हुई है, उन्होंने उस मुद्दे पे बात की।
पुल पुलवामा हादसे में जो है जी।
तो हमारा जो मेन चीज़ है, जो हमें बताया गया था, जो सुनाया था, जो बताया था, जो दिखाया था, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। और हम चाहते हैं कि जो हमारे जो हमारे समाज के लोग हैं वो जागरूक हों, अपने अधिकारों के लिए आगे बढ़ें, लड़ें, चढ़ें। सरकार यहाँ चाहे जिसकी भी रही हो, सभी लोगों ने गरीब लोगों पर अत्याचार करने के सिवा कुछ नहीं किया है। पिछले पाँच सालों से आज आंकड़े उठा कर देख लो, कितने सैनिक हमारे शहीद हो गए हैं, कितनी शहादतें हमारे हिंदुस्तान के जवानों की हो रही हैं। सिर्फ एक दिन, दो दिन, चार दिन ये मुद्दे उठते हैं, फिर शांत हो जाते हैं। और जिस दिन से शहादतें शुरू हुई हैं आज तक जो पार्टी के जो बड़े नेता हैं, जो बड़े बड़े ने, बड़े पदों पर जो नेता हैं, बराबर अपनी, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो, चाहे वो BJP पार्टी हो, चाहे वो अन्य कोई भी पार्टी हो, सभी पार्टी वाले अपनी रैलियाँ, अपनी जनसभाएं नहीं छोड़ रहे हैं। क्योंकि एक तरफ तो देश शहीदों की शहादत में आंसू बहा रहा है, दूसरी तरफ बड़े नेता, बड़ी पार्टी राजनीति में लगे हुए हैं, राजनीति कर रहे हैं।
रा, राजनीति में लगे हुए।
जरा सी भी कोई किसी प्रकार का कोई शहादत, कई कई जवानों के साथ ऐसा हुआ है कि जवान शहीद हुए हैं, वहाँ जो एक नियम होता है कि वहाँ राज्य सरकार के जो राज्य सरकार की जो जिम्मेदारी होती हैं, जैसा कि कई शहीद हमारे जो शहादत हुई है जिनकी कई लोगों में
और शहीदों में भी जातिवाद और ये राजनीति हो रही है, जैसे बताया जा रहा है कि शहीदों में जो भी जितने शहीद हुए थे तिरालीस चवालीस, वो सब BAHUJAN SAMAJ से ही थे, S C S T O B C, और उनमें माइनॉरिटी भी थी, एक मुस्लिम भी थे।
ज़्यादा ज़्यादातर ज़्यादातर क्या हुआ है कि जो SC-ST के जो शहीद हुए हैं, जो हमारे भाई शहीद हुए हैं, वहाँ तक तो पुलिस प्रशासन तक नहीं पहुँचा उनके यहाँ। उन लोगों ने जिस तरह से आपस में गांव में शहादत होती है, शहादत के बाद में जैसे मान सम्मान होता है, SC-ST OBC के लोगों को वो सम्मान भी नहीं दिया गया है और ऐसे ही बस बुलाया और ऐसे ही कर दिया है। और आए दिन जो है बढ़ता चला जा रहा है, चाहे वो महंगाई का हो, चाहे वो शहादत का हो। हम सिर्फ एक बात जानना चाहते हैं कि वो 26 इंची का सीना कहाँ चला गया, वो छप्पन इंची का सीना कहाँ चला गया, जो छाती पीट पीट कर कहता था कि छप्पन इंची का सीना मैं एक के बदले दस सर लाऊंगा, वो कहाँ है दस सर? हमारे छप्पन शहीद, छप्पन जवान शहीद हो गए हैं, बयालीस एक बार, छः एक बार, दो एक बार, छप्पन जवान शहीद हुए हैं। आज तक हमें किसी एक भी शहीद की शहादत का कोई बदला नहीं मिला है।
आपका ये कहना है कि जो मोदी जी कहते थे कि एक के बदले दस सर काट के लाएंगे, लेकिन ऐसा कोई नज़र नहीं आ रहा, कुछ दिखाई नहीं दे रहा है।
कुछ भी कुछ भी कहीं भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, सिर्फ अफवाहें हैं।
तो जी
आप कहीं भी जा कर के देख लो। हाँ, एक चीज़ दिखाई देती है, जब शहीद की शहादत में लोग रोते हैं, रैलियाँ जनसभाएं दिखाई देती हैं, ये बराबर दिख रहा है उस दिन से आज तक।
जी। और जैसा अभी आ रहा है सामने सुनने में कि अब यहाँ पर अटैक हुआ PAKISTAN में, जवाब दिया जा रहा है, तो उसको कैसे देखते हो आप?
देखिए, जहाँ तक जवाब की बात होती है तो अभी तक हमने भी देखा वीडियो पे जवाब हुआ है ऐसा, वायुसेना के द्वारा ऐसा कुछ किया गया है, लेकिन कुछ जो सबूत होते हैं, पुख्ता सबूत तो ऐसे कोई सामने आए नहीं हैं।
मतलब तरीके से नहीं हो पा रहा कुछ भी काम, सही नहीं हो।
ऐसे कोई पुख्ता सबूत सामने नहीं आए जिससे कि हम ये कह सकें कि वास्तविकता में कुछ हुआ है।
जी
और उन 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 जवानों को हमारा दिल से सलाम है जो चढ़ बढ़ के इस तरह का हमारे भावनाओं पर जो बदला लेने की कोशिश, उनको हमारा दिल से सलाम है।
अब जी, ये तो पुलवामा में अटैक वाली बात हो गई, देशभक्ति की बात हो गई, लेकिन इससे पहले अभी एजेंडा चल रहा था एक BAHUJAN SAMAJ के लोगों में काफ़ी आक्रोश था थर्टीन पॉइंट रोस्टर को लेकर, जो आरक्षण वाला मामला था। उसको बद, वो जब से ये पुलवामा हमला हुआ है, वो मैं वो जो वो चल रहा था आक्रोश थर्टीन पॉइंट रोस्टर वाला, वो एकदम शांत सा हो गया। और उससे पहले भी बहुत सारे ऐसे मुद्दे थे।
देखिए, सरकार में बहुत सारे मुद्दे ऐसे चल रहे थे।
जी,
राफेल घोटाला था, ये तेरह पॉइंट वाला था, आरक्षण का था, RAM MANDIR का था।
RAM MANDIR था,
एक धमाके ने सब कुछ ख़त्म कर दिया, एक धमाके ने सबका ध्यान भंग कर दिया। आज कुछ भी किसी को नज़र नहीं आ रहा है, सिर्फ वो पुलवामा का जो हमारे बयालीस जवान जो शहीद हुए हैं, सिर्फ वो याद है। और इन्होंने उसके बाद में ऐसा एक धमाका इन्होंने किया है कि सब कुछ भुला दिया है।
मतलब ये राष्ट्रव्यापी घटना है, इसलिए छोटे जो देश की BAHUJAN SAMAJ की समस्याएं हैं उनको लेकर जो धरने प्रदर्शन होते हैं उन सबको भूलकर सभी इस राष्ट्रव्यापी जो बड़ी राष्ट्र लेवल की समस्या हो गई है आतंकवाद वाली, अब इस पर ध्यान सबका केंद्रित हो गया है। ये कहना चाहते हैं आप?
देखिए देखिए चाहे युद्ध वास्तविकता में हुआ है या नहीं हुआ है, चाहे वो BAHUJAN SAMAJ हो, एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो, माइनॉरिटी हो, जो हमारे बयालीस जवान शहीद हुए हैं, हम लोगों ने भी धरने प्रदर्शन सब कुछ छोड़ करके अपनी सारी बातें भुला करके हमने उन जवानों के परिवार से मिलने का, उनको साहस देने का काम किया है।
देखिए, ये बताया जा रहा है, कह रहे हैं कि BAHUJAN SAMAJ के लोगों में तरह तरह के धरने प्रदर्शन को लेकर बातें चल रही थी, सरकार से मांग थी, लेकिन जब से ये PULWAMA ATTACK हुआ है, आतंकी हमला हुआ है, तब से BAHUJAN SAMAJ की जो समस्याएं थी, जो मांगे थी, थर्टीन पॉइंट रोस्टर हो या उससे अलावा आरक्षण से संबंधित और भी बहुत सारे मामले थे, सबको बुलाकर BAHUJAN SAMAJ इस समय आतंकवादी जो गतिविधि है, जो घटना हुई है, जो शहीदों के साथ खड़ा है पूरा BAHUJAN SAMAJ. और ये भी एक बात है कि BAHUJAN SAMAJ के लोगों में इस समस्या जो ये अटैक हुआ है इसको लेकर बहुत आक्रोश है, और इतना आक्रोश है कि इनका कहना है कि बदला लिया जाए, जल्द से जल्द लिया जाए। और अभी पिछली बार BAHUJAN SAMAJ से BHIM ARMY ने भी ऐलान किया था कि हमें भेजो बॉर्डर पर। तो इस चीज़ को क्या देखते हो? आपका जो ये BHARTIYA MOOLNIVASI SANGHATAN है, इसके अंदर कितने लोग हैं इस समय शामिल?
हमारा BHARTIYA MOOLNIVASI SANGHATAN, अभी हम आगामी तीन मार्च को रानी झांसी मार्ग अंबेडकर पार्क में एक प्रोग्राम कर रहे हैं।
जी।
राष्ट्रीय लेवल का प्रोग्राम है। वहाँ तकरीबन लाखों की संख्या में लोग इकट्ठे होंगे, जहाँ हम अपने जो अधिकारों के लिए, अपनी जो हमारे अधिकार हैं और हम अधिकार से, हमारे अधिकार से पहले जो हमारे जवान शहीद हैं उनकी शहादत के लिए और उनके परिवार को जिस तरह से एक ऊंची जाति के शहीद को दर्जा या सम्मान दिया जाता है, उस तरह से हमारे भी जवान को, शहीद को दर्जा दिया जाए, हम इसकी मांग भी करेंगे। और जहाँ तक संगठन के बात आती है कि कितने लोग हैं इस संगठन में, तो मेरा हिसाब से तो सात आठ राज्यों में ये भारत में जो है काम कर रहा है संगठन।
जी। तो अभी तीन मार्च में आप प्रदर्शन करेंगे?
तीन मार्च तीन मार्च को हम प्रदर्शन कर रहे हैं अभी दिल्ली में, रानी झांसी मार्ग अंबेडकर पार्क में ना।
जी। जी। रानी झांसी मार्ग अंबेडकर पार्क में आप जी नई दिल्ली प्रदर्शन करोगे और उसमें सैनिकों को लेकर भी आवाज़ उठाओगे सम्मान के लिए।
जी, नई दिल्ली। जी। सैनिकों को लेकर आवाज़ उठाएंगे, जो महिलाओं पे जो महिलाओं पे अत्याचार और उनके लिए आवाज़ उठाएंगे, जो S C S T O B C का जो आरक्षण है उसके लिए मांग उठाएंगे, क्योंकि सरकार ने तो एक ही धमाके में सब कुछ ख़त्म कर दिया, अब दोबारा से इसको वो करना पड़ेगा, नहीं तो अब हमारा तो सब कुछ ख़त्म कर दिया, लेकिन सरकार अपना कुछ नहीं भूली है।
जी। और जो आपके पुराने मुद्दे हैं उनको जी।
सरकार के जो राज्य, जो सेंट्रल गवर्नमेंट में सरकार है, इसके बड़े बड़े नेता आज भी बराबर बराबर रैलियां कर रहे हैं, उन्हें किस बात का कोई फ़र्क नहीं, क्योंकि जब जब मरता है तो किसान का मरता है, गरीब का मरता है, हमारे में से और आप में से जवान शहीद होता है, किसी बड़े नेता का कोई बच्चा जवान नहीं, सवाद शहीद नहीं होता।
जी। अभी दो दिन पहले मोदी जी सफाई कर्मचारी वाल्मीकि समाज के लोगों के घर जाकर उनके पैर धो रहे थे और वो काफ़ी मीडिया ने भी दिखाया कि ये दलितों के साथ, BAHUJAN SAMAJ के लोगों के साथ प्रेम दिखा रहे हैं और अब से पहले ऐसा कुछ नहीं दिखाया। समझ रही है जनता, जानते हैं लोग कि ये सब एक धोखा है। उधर शहीद हुए, उधर से मुद्दा हटाया, सारी जितनी भी समस्याएं थी सबसे ध्यान हटाकर कभी किसी तरफ मोड़ ले लेते हैं, कभी किसी तरफ मोड़ ले लेते हैं। ये जो दलित समाज के लोग हैं, जो सफाई कर्मचारी है, उनके पैर धोने को लेकर आप कैसे देखते हो, क्या समझते हो कि ये क्या है?
देखिए, जहाँ तक मोदी सरकार की बात करें तो ये बहलाने फुसलाने का काम है, क्योंकि पिछली कई बार भी आपने देखा है कई मामले उत्तर प्रदेश के अंदर ऐसे हुए हैं जहाँ से चुनाव को पलटने का काम किया है, लेकिन किसी भी काम में वो सफल नहीं हुए हैं, क्योंकि जनता समझ चुकी है, BAHUJAN SAMAJ समझ चुका है, पढ़ा लिखा समाज है, वो जानता है कि ये कितने हमारे अपने हैं और कितने पर है। जहाँ तक पैर छूने की बात और धोने की बात है, तो आज तक भाजपा का कोई भी नेता हमारे पास ऐसा नहीं आया जिसने हमारे से हाथ मिलाने की भी हिम्मत की हो। जैसा कि अभी हमारे एक भाई ने कहा था बिजनौर में वो प्रचार प्रसार चल रहा था तो झंडे लगा रहे थे। हमारे बिजनौर का एक भाई है, उसने कहा कि भाई तुम जो है वो मत करो, मतलब झंडे मत लगाओ, हमारे जवान शहीद हो गए हैं। तो सुनने में ऐसा आ रहा है कि उस भाई को भी जो है त्यागी त्यागी था वो, उसको भी जेल भेज दिया गया, उसको भी जेल।
हाँ, वो भी वो वीडियो काफ़ी वायरल हुई है, जहाँ पर शहीद होते हैं एक तिरंगा झंडा लगाने की बजाय BJP कार्यकर्ता अपना भाजपा का झंडा लगाते नजर आ रहे थे। इन्होंने ठीक कहा, वो वीडियो काफ़ी वायरल हुई है, हमारे चैनल पे भी पड़ी हुई है, काफ़ी सोशल मीडिया पर वो छाई हुई है। तो इस चीज़ से तो हमें भी काफ़ी निंदा करते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए। जहाँ शहीद हुए हैं वहाँ पर ये BJP के कार्यकर्ता अपनी हीन भावना दिखाते हैं और BJP का झंडा लगाते हैं, तो ये तो बहुत ही शर्म वाली बात है। इसके लिए तो हम आपको कहना चाहते हैं कि आप जो निंदा कर रहे हो ठीक कर रहे हैं, क्योंकि राष्ट्रव्यापी समस्या है ये, आतंकवाद हमला हुआ है उधर, और उसको लेकर वहाँ पर तिरंगा झंडा लगा लगाने की बजाय भाजपा अपना प्रचार करने में लगी हुई है।
और जब और जब हमारे किसी एक भाई ने उसको रोका तो उसको दो तीन दिन के अंदर जो है जेल भेज दिया गया, क्योंकि पुलिस प्रशासन के हाथ बंधे हैं, वो सरकार के पूर्णतः दबाव में काम कर रही है और सरकार यहाँ अपनी मनमानी चला रही है हर तरह से।
अच्छा जी जे जी। इस समय कोई बोलने को भी तैयार नहीं है, सबको डर लग रहा है कि अगर सरकार के विपक्ष में कुछ बोले किसी समस्या को लेकर, आतंकवादी हमले को लेकर, तो ये डर लग रहा है कि कहीं जेल में बंद ना कर दिया जाए। लेकिन बोलने वाले BAHUJAN SAMAJ के युवा, जैसे कि ये बैठे हैं हमारे पास में, बोलने वाले बोल रहे हैं, डर डर भी रहे हैं, लेकिन बोलने से जो उनके अंदर बात है उसको अपने अंदर नहीं रख के जनता तक पहुंचाना चाहते हैं, क्योंकि लव सबके आज़ाद है, बोलने का सबको अधिकार है, संविधान के दायरे में बोलने का सभी को अधिकार है। बोल रहे हैं बोलने वाले, लेकिन क्या है कि बातें बहुत है, मुद्दे बहुत है और वक्त कम है। वक्त को देखते हुए अभी दो अप्रैल जो भारत बंद हुआ था S C S T act के विरोध में जो किया गया था, उसको लेकर भी काफ़ी बात करनी है आपसे, लेकिन उसके लिए हम कभी बाद में आपसे मिलेंगे, मुलाकात करेंगे। तो ये हमारे साथ टिंकू कुमार जाटव है, इन्होंने हमें बताया और सरकार की जो नाकामी है BJP सरकार में, उससे अवगत कराया। और टिंकू कुमार जाटव BHARTIYA MOOLNIVASI SANGHATAN से सिवाल खास, हाँ, सिवाल खास विधानसभा अध्यक्ष है और इनसे हमें बात की, इन्होंने बहुजन हलचल में दस्तक दी।
विधानसभा।
और मैं Umesh Karuna, मेरठ से बहुजन हलचल न्यूज़, टिंकू कुमार जाटव के साथ।